नमस्कार, आपकी क्लास on Color Dance by DTFE, मैं रिद्धी मेहर, आपका रिद्यकत स्वाधत करती हूँ, आज की इस क्लास में जिस पिश्रक बढ़ाँ चल्चा करने जाते हैं, वो है धृत्य में दिशाओ का महत्तु साधरी रूप से प्रातर की प्रशन यह होता है कि दिशाओ Państwa का अर्थ क्या होता है, मृध्य में दिशा शर्ली द्वाय लिगए रेखा हो दिया, यहां द्रिश्यशक्ति के रूप में द्रिश्यदिशा ए रूप stamping दिश्यप परहखों के लिए एक संध्यिक रूप में गा करते हैं आयद के पश्चा यह समझना भूमत जरूदी है कि दिशाय कितने प्रकाखें होते हैं तो मृत्य में दिशाय आठ कार्डिनल बिंदों की तॉमपस के तरह होते हैं जो कुछ इस प्रकाखें थे हैं आप यह संत्र सेंटर संयिसह संत्र दूसरा मों तीसरे और चौधे तक तस्छाथ दाइनल अब ढालं फ्रंट अब दाइनल भांग है और दाइनल पाल्ट तो यह दिक से थोड़ा बेंटर समझने के कोशिश करें तो खड़ी के रूंप में इसकी एक कुर्टी बनकर आई है जो कुछ इस तरह दिखती है एक दो तीन चाट पांच छेड़ साथ आठ नौ और देस तो यह हमारा उत्वत्ती हस्त है उत्वत्ती हस्त कस थाने और यहां से दसों दिशाओं में हमारे शरीव के संचालन, शरीव के अंग संचालन का प्रयोग परते हैं शरीव की सिदिए एवं गदी को दर्शाओं के लिए नुट्य करते समय एक नर्था को दिशाओं का प्रयोग करने की अवश्यणा बोली है इसके अलावा दिशारी नर्टक को उनकी संगी स्थान एवं दर्शबू के साथ एक मेंजवग बना है रखने में भी मदद करता है मदद करता है जिससे उनकी प्रसुति निखर कर आ दिये एवं दर्शबू के साथ उनका संगठत बना देता है दिशारी के महत्व को समझ लिन के पिश्चा यह जाना बहुत जरूरी है कि यह दिशारी को संचालों सही तरीके सी ना किया गया हो तो दृत्य सीखने को तक्नीकी रूप से आयंगिर हो सकता है जैसे तक्नीकी दांस तक्नीक को गलत समझना यह दृत्य रचना में ढहात हो जाना किन्फ्यूज हो जाना यह रचना को अस्वष्ट का रूप से समझना और बहुत पुपन रूप से दृत्य प्रस्वति करन की सुन्धरता का चले जाना इस सबी प्रुपिया हमें देखने सुपिया ऑगर में प्रुप लेंगे देखने। जाना यह दोसे हम से साद्ध आपढ़ में देखने दुप एको ौद्स्ट अँ प्लाप घो अगर हम देंग देर तरस्टा ट pastureं में देखने रच Nations इस तुप्रे में दिश्वाओं का संचान अलवन रुप में किया गया है परतो इस दिश्वाओं का संचान के परयब को यदि हम सही हमसे ना करें तो इसकी कृति कुछ इस प्रकार दिखें इस प्रकार से यदि हम तक्मीम को या दिश्वा की गती को गलत यूप से अगर संचते हैं तो ना के वर वो हमारी प्रिस्वादी को खराब करता है किंदो हमारी समझ को भी इसके अलाबा नतक के आपन विश्वास का कम होजाएं तो इसके अलाबा नतक के आत्मों निश्रास का का विश्वास को जाता है यह समित रुकलया हे गहें भगवान या किसी प्रमात्मा को हां जांग ह्या है या हमारे भक्ती को रशाना जाह रहे हैं यो और उप्रकश्ण में दार्शान को या हम कि दर्शक होताइब seven व्लिखा हम किसी आए पूर्जा कि तरफ हमारे संचालन को दर्शाएं का का पहरास कर दुए हूवे तो हम हमें इस प्रकार कि संचालन को ईशाजमी का क्रहत करना पड़े हैं तो हम नीचे के दिखा नहिंदा हमारे संचालन को तो इस प्रकार से जिस वस्तु को या अकूति को या जगर को या व्रति को हम दर्शाना चाले हैं, उसको ध्यान रगते हुए, उस थाव को ध्यान रगते हुए हमें हमारे दिशात्मा करता है। में बाद करते हैं कि इंद्रत्य में दिशात्मा करती एक हुए संचाल को सीखने का सटिक तरिवा क्या अंदर जे है। सबब रतु मूं सबच। दिशाओं के साथ जोई मूं द्रत्य स्थिटियों की मजबून पकड़ का हुना अश्या है। तर्पश्चा दिशाओं के उसे लियासित। मेरा प्राक्स यह ऐसी ख्रिया है। जिसके तेट नर्ट अपने दिशाओं गत्य या दिशाओं पक आंग को यह की गत्यों को देखकर सुधारत कर सकता है। एबं अपने आंग की समझ को बहतर दिना सकता है। तर्पश्चा शाहिलिक जाग्यता है। सही दिशाओं पक संचारत की समझ नतत के पोस्चर को एक बहतर स्वर्भू दे सकते है। और आंग में वसुदी करने के सुदर तांको निखारने का पैरास। नियवत रूप से इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए, हम एक बहतर आंग के तरफ बढ़ सकते हैं। यहों अपने मसुदी को सुदर दिला सकते है। यह कि हमारी आज की चर्चा मृत्य में दिशावतम है। आशा करते हुए, आप सभी को आज की इस आपकी ख्रास और कहतदार स्वाइड़ी ट्रेप में। मेरे साथ जोड़कर आनताया हो और आपको यह ख्रास उपरोप लाए। नमस्कार। मेरे साथ जोड़कर आनताया हो और आनताया हो और आनताया हो और आनताया है।